नमस्कार दोस्तों, welcome to your own channel learn to earn by A K R. So friends, today would be discussing about Sakuma Exports के बारे में। फ्रेंड, जहां पर आज शेयर में लगभग पचहत्तर परसेंट, सेवेंटी फाइव परसेंट ज्यादा का गिरावट देखने को मिल रहा है। तो किस कारण से गिरावट हुई उसको चेक करेंगे। प्लस बहुत सारे डाउट्स हैं, बोनस रिलेटेड डाउट्स, जैसे कि आ, क्या मुझे बोनस शेयर्स मिलेगा, बोनसेस कब तक मेरे डीमैट अकाउंट में आएंगे, आप वाई बोनसेस कंपनी बोनसेस क्यों लाती है, रिजल्ट डेट कब तक इस कंपनी का रिजल्ट आएगा, अगर मेरे पास हार्ड कॉपी में शेयर है तो मुझे बोनस शेयर्स मिलेगा कि नहीं मिलेगा। तो बहुत सारे क्वेश्चन हैं। तो चलिए वन बाय वन सभी चीज़ों को हम लोग अभी चेक करने की कोशिश करेंगे फ्रेंड। तो देख सकते हैं आज के दिन में लगभग सेवेंटी सिक्स परसेंट, छिहत्तर परसेंट का आज यहाँ पर गिरावट देखने को मिल रहा है। ये शेयर लगभग बत्तीस तैंतीस के प्राइस में ट्रेड करती थी, देख सकते हैं अभी ये ट्रेड करिए सात रुपये सतहत्तर पैसे के प्राइस में भी यहाँ पर है। तो फ्रेंड ये गिरावट नहीं है, ये गिरावट नहीं है, यहाँ पर एक प्राइस एडजस्टमेंट आज के दिन में देखने को मिल रहा है। शेयर में देख सकते हैं लगभग बीस परसेंट का यहाँ सर्किट लगा हुआ है। तो फ्रेंड गिरावट नहीं, अच्छा खासा लोगों का पैसा बना है आज के दिन भी। चेक करेंगे फ्रेंड इसका फंडामेंटल पार्ट, तो स्मॉल कैप देख सकते हैं बारह सौ सोलह करोड़ की कंपनी है, स्टॉक का पीवाई थर्टी सिक्स पॉइंट वन है, इंडस्ट्री का थर्टी एट पॉइंट सिक्स, यानी वैल्यूएशन अभी भी सस्ता है। प्योर स्कोर फाइव का है, नाइन से जितना करीब तो अच्छा माना जाता है, तो उतना अच्छा नहीं है। प्रॉफिटेबल स्टॉक है, कोई भी शेयर प्लेज नहीं है। डेट कंपनी नाइनटी नाइन पॉइंट वन करोड़ का है, प्रमोटर का होल्डिंग फोर्टी सिक्स पॉइंट थ्री परसेंट यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अब फ्रेंड चेक कर लेते हैं कंपनी का शेयर हिस्ट्री, उसके बाद पूरे जो भी इवेंट्स है उसको हम लोग डिटेल्ड वे में चेक करेंगे। तो प्रमोटर का स्टेक यहाँ पर देख सकते हैं गिरा है sixty one point eight seven से गिर करके forty six point two nine हुआ है। यहाँ पर आ, देख सकते हैं डीआई का जो स्टेक रहता है फ्रेंड, डीआई का स्टेक, एफआई का स्टेक जो रहता है यहाँ पर देख सकते हैं, एफआई का स्टेक यहाँ पर इंक्रीज किया जीरो पॉइंट टू वन से बढ़कर के जीरो पॉइंट सिक्स टू हुआ है। एंड यहाँ पर मेजर किसी का स्टेक बढ़ा है तो देख सकते हैं यहाँ पर पब्लिक का स्टेक बढ़ा है थर्टी सेवन पॉइंट नाइन टू से फिफ्टी थ्री पॉइंट जीरो नाइन यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो फ्रेंड यहाँ थोड़ा सा नेगेटिव पार्ट है कि पब्लिक का स्टेक बढ़ रहा है, प्रमोटर यहाँ पर बेच रहा है। यहाँ पर नाम आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं किसने किसने अपना स्टेक को बढ़ाया, यहाँ पर नाम बताया जा रहा है, आप इसको रीड आउट कर सकते हैं। पहले भी मैंने वीडियो में आपको बताया है। अब चेक करेंगे फ्रेंड, देखिए कंपनी अपना रिजल्ट अनाउंस करने वाली है। रिजल्ट का डेट उन्होंने फिक्स किया, देख सकते हैं फोर्टीन अगस्त, चौदह अगस्त दो हज़ार चौबीस को कंपनी अपना रिजल्ट को रिजल्ट अनाउंस करने वाली है, दो बजे का टाइम है। तो इस चीज को आपको ध्यान में रख करके कोई भी इन्वेस्टमेंट ट्रेडिंग जो भी आपका आइडियाज है उसको आपको करना चाहिए। अब आगे बढ़ते हैं फ्रेंड, चेक करेंगे आज के दिन में बहुत ही बड़ा कॉर्पोरेट इवेंट हो रहा है बोनस इशू को लेकर के। तो बोनस का रेशियो को चेक करेंगे, देन बोनस रिलेटेड जितने भी डाउट्स हैं सबको क्लियर करने की कोशिश करेंगे वन बाय वन। देखिए बोनस का रेशियो जो कंपनी ने फिक्स किया है फोर इस टू वन का रेशियो फिक्स किया गया है, यानी कि friend for every one existing fully paid up equity share, यानी कि एक शेयर के बदले में कंपनी जो रहता है चार बोनसेस इशू करेगी, एक शेयर के बदले में चार बोनसेस कंपनी इशू करेगी। उसका रिकॉर्ड डेट जो कंपनी ने फिक्स किया है वो देख सकते हैं टेंथ अगस्त, टेंथ अगस्त टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर, यानी सैटरडे का दिन इसको फिक्स किया गया है रिकॉर्डेड। यानी कि फ्रेंड्स सैटरडे को तो मार्केट क्लोज रहता है, तो इसलिए आज के दिन में वो एक्स हो गई है। तो रिकॉर्डेड ध्यान दीजिएगा दस अगस्त दो हज़ार चौबीस का है।
और इसमें इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि last day to buy share क्या रहेगा इसके लिए। तो फ्रेंड जिन्होंने भी कल के दिन में आठ अगस्त को खरीद करके रिकॉर्ड डेट तक जो भी शेयर को रखेंगे वो इस कॉर्पोरेट इवेंट के लिए एलिजिबल रहेंगे। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था कि आज मैंने शेयर को खरीद लिया है, नाइन्थ अगस्त को खरीद लिया है, तो क्या मैं इस कॉर्पोरेट इवेंट के लिए एलिजिबल रहूँगा? तो आप एलिजिबल नहीं रहिएगा, बिकॉज आज ये शेयर का एक्स डेट था। ओके, सो आज खरीदेगा तो आप एलिजिबल नहीं रहेगा, बिकॉज रिकॉर्ड डेट क्या है, टेंथ अगस्त, रेशियो फोर वन मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है। अब कैलकुलेशन पार्ट को फ्रेंड समझते हैं। मान लीजिए आपने एक शेयर कल के दिन में खरीदा थर्टी टू रुपीज फिफ्टी पैसे में, बत्तीस रुपये पचास पैसा में। अब इसको देखिए आपको खरीदने में कितना पैसा लगा, थर्टी टू रुपीज फिफ्टी पैसा। कंपनी का कहना है कि आपको मैं बोनस शेयर्स दे रही हूँ, तो चार, चार शेयर बोनस की बात हुई है, तो पहले से एक शेयर आपके पास ऑलरेडी है, चार शेयर बोनस के रूप में मिलेगा तो हो जाएंगे पांच शेयर हो गए। अब है क्या, इस प्राइस को जरा या फिर इस इन्वेस्टमेंट को जरा फाइव से आप डिवाइड कीजिए, फाइव से डिवाइड कीजिए, इसका प्राइस आज के दिन में निकल कर आ जा रहा है छह रुपये पचास पैसा का। देखिएगा आज का ओपन प्राइस इसका सिक्स रुपीज फिफ्टी पैसा का है। उसके बाद फिर यहाँ पर बीस परसेंट का सर्किट लग गया, तो यहाँ पर अच्छा रिटर्न भी आ गया, तो यानी कि फ्रेंड छह रुपये पचास पैसा का यहाँ पर आज का ओपनिंग प्राइस है। एंड देखिए अभी दोनों को मल्टीप्लाई कीजिए तो आपका इन्वेस्टमेंट का वैल्यू थर्टी टू रुपीज फिफ्टी पैसा ही निकल कर आ रहा है। अब देखिए सिंपल सा चाहिए, बोनस शेयर्स में क्या हुआ, क्वांटिटी ऑफ शेयर्स एक से बढ़कर हो गया पांच, भाव जो रहता है प्राइस जो रहता है गिर गया, सिक्स रुपीज फिफ्टी पैसा हो गया, एंड इन्वेस्टमेंट का वैल्यू कितना हो गया, थर्टी टू रुपीज फिफ्टी पैसा। बहुत लोगों को होता है कि नहीं फ्री में शेयर मिल रहा है, फ्री में मिल रहा है, तो फ्री में नहीं होता फ्रेंड, यहाँ पर प्राइस एडजस्टमेंट देखने को मिलता है, जो कि मैंने पहले भी आपको बताया है। ये प्राइस जो रहता है भाव मैंने कल के प्राइस से लिया है, कल का क्लोजिंग प्राइस से मैंने लिया है। अब आगे बढ़ते हैं फ्रेंड, अब इंपॉर्टेंट चीज है कि जो भी फिजिकल शेयर होल्डर्स है, यानी कि जो हार्ड कॉपी में, जैसे हम लोग इसमें डीमैट में फॉर्म में, में होल्ड कर रहे हैं, जिनके पास फिजिकल शेयर होल्डर्स है, उनके लिए कंपनी ने अपडेट दिया है कि अलॉट यहाँ पर आ, देख सकते हैं the allotment share in bonus share shall be made only in demat, तो डीमैट फॉर्म ही सिर्फ किया जाएगा। And thus all eligible members of company holding equity share in physical mode, जो भी फिजिकल मोड में या हार्ड कॉपी में रखेंगे, are advised to dematerialize their physical share certificate by contacting the res-, uh, respective depositories on or before record. Recorded से पहले आपको कांटेक्ट करना है एंड उसको आपको कन्वर्ट कर देना है, डीमैट फॉर्म में कन्वर्ट करवा देना है इसको। For the receipt of bonus equity share. अगर आप ऐसा नहीं कराते हैं तो कंपनी क्या करेगी, शैल ट्रांसफर द ट्रांसफर जो भी बोनस शेयर्स है will transfer the to suspense escrow account में उसको ट्रांसफर कर दिया जाएगा इन दिस रिगार्ड। उसके बाद फिर आपको uh, फिर से इसके पीछे पड़ना पड़ेगा कि मेरा बोनस शेयर्स मुझे दीजिए। तो इस चीज को आपको ध्यान देना है, आपको इसको डीमैट फॉर्म में कन्वर्ट करवाना होगा, फिजिकल शेयर होल्डर्स के लिए है, सबके लिए नहीं है। अब फ्रेंड आगे बढ़ते हैं, आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि बोनस शेयर्स होता क्या है। तो फ्रेंड बोनस शेयर्स जो होता है free additional shares that company gives to its existing shareholders based on number of shares they already own. तो फ्रेंड अभी मैंने क्लियर किया कि ये वर्ड फ्री फ्री नहीं होता है बिकॉज यहाँ पर प्राइस एडजस्टमेंट देखने को मिलता है। बोनस शेयर सिर्फ एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर को मिलता है, सबको नहीं मिलता। जो भी रिकॉर्डेड तक शेयर को रखेंगे उन्हीं बोनस शेयर्स मिलेगा एंड इसका प्राइस रहता है उसी बेसिस में घट जाता है। तो देखिए यहाँ पर बोनस शेयर्स में क्या क्या हो रहा है, फेस वैल्यू इसका सेम रहेगा, प्राइस जो रहता है वो घट जाएगा as per the ratio, and investment का वैल्यू जो रहता है आपका सेम रहेगा, एंड क्वांटिटी ऑफ शेयर्स जो आपके पास शेयर है, क्वांटिटी ऑफ शेयर्स वो बढ़ जाएगा। ये, अब ये होता है बोनस शेयर्स। अब फ्रेंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत लोगों को डाउट है कि बोनस शेयर्स मेरे डीमैट अकाउंट में कब आएगा। जिनके फ्रेंड बोनस शेयर्स जो रहता है यूजुअली 10 से 15 दिन का टाइम लगता है, मोस्टली 15 दिन के अंदर में ये हो जाता है। और जब तक आपके डीमैट अकाउंट में बोनस शेयर्स नहीं आएगा तब तक आपके डीमैट अकाउंट में जो रहता है अच्छा खासा लॉस दिखेगा, या फिर जो पहले प्रॉफिट था वो घट जाएगा। तो until the new shares are credited your profit and loss may show an artificial decrease in profit और increase in loss. Once the shares are credited the profit and loss will automatically adjusted to current value. जैसे ही बोनस शेयर्स आपके डीमैट अकाउंट में आएगा, सब कुछ जो भी है जो लॉस दिख रहा है वो नॉर्मलाइज हो जाएगा, एडजस्ट हो जाएगा, या प्रॉफिट जो पहले से था वैसे वैसे आपको दिखने लगेगा। सब कुछ डिपेंड करेगा फ्रेंड उसमें भी कि प्राइस का वैल्यू ऊपर जाता है नीचे। जैसे आज के दिन बीस परसेंट का उछालें तो आपको बीस परसेंट का प्रॉफिट और बढ़ जाएगा जो पहले प्रॉफिट था। तो फ्रेंड ये अपडेट है। अब आगे कि बोनस शेयर्स कंपनी क्यों लाती है, तो फ्रेंड बोनस शेयर्स लाने के पीछे क्या है, लिक्विडिटी बढ़ाना। Quantity of share share market में बढ़ जाएगा तो लिक्विडिटी बढ़ेगी, ट्रेडिंग इन्वेस्टिंग दोनों बढ़ जाएगा। अफोर्डेबल जो शेयर अभी बहुत थोड़ा महंगा लग रहा है आपको वो सस्ता लग जाएगा, रिटेल इन्वेस्टर का पार्टिसिपेंट बढ़ जाएगा। कॉन्फिडेंस बढ़ाने के लिए जो भी शेयर होल्डर्स पहले से निवेशित है उनको भी कॉन्फिडेंस मिलता है। And to boost investment and make the stock more attractive to retail investors, company bonus shares लाती है। तो फ्रेंड ये था complete update regarding Sakuma export bonus shares issue. I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.